झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट के लिए कपड़े पर मार्क करना और काटना। वास्तविक सिलाई करने से पहले कपड़े के योग्य टुकड़े मार्क करके काटना बेहद ज़रूरी है। इस पाठ के अंत में आप झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट के लिए कपड़े पर नाप कर मार्क कर पाएँगे। झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट के लिए कपड़ा काट पाएँगे। झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट के लिए नापने, मार्क करने और काटने के लिए ज़रूरी औज़ार और सामग्री से आइए परिचित होते हैं। वे हैं 2.7 मीटर सूती कपड़ा, नापने की टेप, दर्जी की चौक, पैटर्न स्क्वायर और शियर्स। पहले पाठ में हमने झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट बनाने के लिए सभी भागों का गणना किया था। हमारे पास हर पैनल की लंबाई है सैंतीस इंच, कमर का घेर साढ़े छः इंच और नीचे की चौड़ाई है तेरह इंच। कमर के पट्टे की लंबाई 36 इंच और चौड़ाई 5 इंच है। झालर की लंबाई 216 इंच और चौड़ाई 5 इंच है। नाड़े की लंबाई 50 इंच और चौड़ाई डेढ़ इंच है। पहले हम कमर के पट्टे को मार्क करके काटेंगे। कपड़े का एक स्तर लेकर उसे चौड़ाई से रखिए। ग्रेन की दिशा में एक सीधी रेखा खींचिए जो कटे किनारे के करीब हो। यह रेखा 36 इंच लंबी होनी चाहिए। इस पूरी रेखा पर 5 इंच नापकर मार्क कीजिए और मार्क को बेसलाइन से समांतर रेखा बनाते हुए जोड़िए। दोनों छोर पर दोनों रेखाएँ समकोण में जोड़िए। अब अंकित रेखाओं पर काटिए। इस तरह हमने कमर का पट्टा काट लिया है। अब हम झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट के लिए कपड़े पर मार्क करके काटेंगे। इसके लिए पहले कपड़े को चौड़ाई से मोड़े, जिससे कटे किनारे एक के ऊपर एक हो और मोड़ आपकी तरफ़ हो। अब हमको दो स्तर प्राप्त होंगे। अब हम साड़ी पेटीकोट के छह पीस नाप के मार्क करेंगे। मोड़ के दाहिने छोर पर सेल्वेज किनारे से आधा इंच पर एक मार्क करें। यह बिंदु शून्य है। इस बिंदु से शुरू करते हुए एक समकोण रेखा खींचिए सेल्वेज किनारे के बाजू में, जिससे वह समांतर है।
शून्य एक बिंदु शून्य से शुरू करते मोड़ पर सैंतीस इंच नापिए जो पैनल की लंबाई है और मार्क करें और एक समकोण रेखा कपड़े के आधे से अधिक भाग पर खींचिए। जाँच कीजिए कि दोनों रेखाएँ मोड़ से समांतर हैं और न हो तो ठीक कर लीजिए। बिंदु एक से शुरू करते हुए सवा तीन इंच जो कमर की चौड़ाई का आधा है, नाप कर मार्क कीजिए। यह बिंदु दो है। बिंदु दो से साढ़े छः इंच जो कमर की चौड़ाई है, नाप कर मार्क कीजिए। यह बिंदु तीन है। बिंदु तीन से तेरह इंच जो नीचे की चौड़ाई है, नाप कर मार्क कीजिए। यह बिंदु चार है। बिंदु चार से साढ़े छः इंच जो कमर की चौड़ाई है, नाप कर मार्क कीजिए। यह बिंदु पाँच है। सभी नाप ठीक तरह से मार्क किए गए हैं, यह सुनिश्चित करें और न हो तो ठीक कीजिए, क्योंकि अगर एक नाप गलत हो जाए तो बाद वाले सभी नाप गलत हो जाएँगे। अब हम यही तरीका दूसरी रेखा पर करेंगे, लेकिन नीचे की चौड़ाई से शुरू करते हुए। बिंदु शून्य से शुरू करते हुए तेरह इंच जो नीचे की चौड़ाई है, नाप कर मार्क कीजिए। यह बिंदु छः है। बिंदु छः से साढ़े छः इंच जो कमर की चौड़ाई है, नाप कर मार्क कीजिए। यह बिंदु सात है। अब बिंदु सात से तेरह इंच जो नीचे की चौड़ाई है, नापिए और मार्क कीजिए। यह बिंदु आठ है। सुनिश्चित करें कि सभी नाप ठीक तरह से मार्क किए गए हैं, नहीं तो ठीक कीजिए, क्योंकि अगर कोई नाप गलत हुआ तो आने वाले बाकी सभी नाप भी गलत होंगे। अब दोनों तरफ़ के बिंदु सही तरीके से जोड़ेंगे, जिससे पैनल प्राप्त होंगे। पैटर्न स्क्वायर से बिंदुओं के बीच का अंतर क्योंकि ज़्यादा है, हम नापने की टेप से एक मध्य बिंदु मार्क करेंगे जो हम बाद में जोड़ेंगे। पहले शून्य दो सीधी रेखा में जोड़िए। इसी तरह तीन छः सीधी रेखा में जोड़िए। फिर चार सात सीधी रेखा में जोड़िए।
अंत में पाँच आठ सीधी रेखा में जोड़िए। इस तरह हमने साड़ी पेटीकोट के छह पीस ड्राफ्ट किए हैं। बिंदु शून्य से शुरू करते हुए स्कर्ट पैनल के ड्राफ्ट किए हुए रेखाओं पर हम काटना शुरू करेंगे। ध्यान रखिए कि हम कपड़े के दो स्तरों से काट रहे हैं। इस तरह हमने साड़ी पेटीकोट के सभी छह पीस काट लिए हैं। अब देखते हैं कि नाड़ा बनाने के लिए किस तरह कपड़े पर मार्क करके काटेंगे। बचे हुए कपड़े में से लंबा टुकड़ा लीजिए। जैसे हम यहाँ देख रहे हैं, यह अभी दो मोड़ वाला है। हम सीधा कटा किनारा ले सकते हैं या फिर ग्रेन की दिशा में और कटे किनारे से करीब एक सीधी रेखा खींचिए। यहाँ रेखा सिर्फ़ 25 इंच लंबी होनी चाहिए, क्योंकि हमारा कपड़ा दोहरे मोड़ वाला है, नहीं तो हमें 50 इंच लेने चाहिए। अब डेढ़ इंच नाप के मार्क करें इस रेखा को समांतर और मार्क को सीधी रेखा में जोड़िए। दोनों छोर पर समकोण में रेखाएँ जोड़िए। अब नाड़े के लिए कपड़ा काटिए। इस तरह से हमने नाड़े के लिए कपड़ा काट लिया है। अब झालर बनाने के लिए देखेंगे कि किस तरह कपड़े की पट्टी को मार्क करके काटते हैं। स्कर्ट पैनल काटने के बाद कपड़े के दो बड़े बचे हुए टुकड़े लीजिए, सेल्वेज किनारा और कटा किनारा लाइन में रखते हुए। क्योंकि हमारे पास 216 इंच का कपड़ा नहीं है, हम अनेक टुकड़ों में से काटेंगे। हमें कितनी पट्टियाँ चाहिए यह गणना करते हैं। हमारे कपड़े का लंबा वाला हिस्सा 40 इंच चौड़ा है, इसलिए हमें 40 को 6 से गुणना होगा ताकि 216 इंच से अधिक संख्या मिले। बाद में सिलाई करते वक्त हम पट्टी का ज़्यादा कपड़ा काट सकते हैं। इस तरह हमें झालर बनाने के लिए कपड़े की छह पट्टियाँ काटनी होंगी। यहाँ हम दोहरे मोड़ वाला कपड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए हमें छह पट्टियाँ प्राप्त करने के लिए तीन बार काटना होगा। देखते हैं कपड़े की पट्टियाँ किस तरह से मार्क करके काटते हैं। पहले कटे किनारे से पूरे कपड़े की चौड़ाई पर एक समकोण रेखा खींचिए। फिर इस रेखा को समांतर पाँच इंच नापकर मार्क करें।
और मार्क को सीधी रेखा में जोड़िए। फिर से रेखा को समांतर पाँच इंच नापकर मार्क करें और मार्क को सीधी रेखा में जोड़िए। हमें यह एक और बार दोहराना है जिससे हमें छह पट्टियाँ प्राप्त होंगी। अब झालर के लिए हम ड्राफ्ट लाइन पर काटेंगे। याद रखें कि हम कपड़े के दो स्तर काट रहे हैं। इस तरह हमने झालर के लिए कपड़ा काट लिया है। अब हमारे पास झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट बनाने के लिए कपड़े के सभी कटे हुए टुकड़े मौजूद हैं। इस पाठ में हमने झालर वाले छह पीस साड़ी पेटीकोट बनाने के लिए कपड़े पर नापना, मार्क करना और काटना सीखा। समापन के पहले आइए इसके मुख्य मुद्दों पर गौर करते हैं। कदम एक, कमर का पट्टा बनाने के लिए पहले 36 इंच लंबा और 5 इंच चौड़ा कपड़ा मार्क करके काटिए। कदम दो, कपड़े को चौड़ाई से मोड़िए और सैंतीस इंच मार्क करें जो स्कर्ट पैनल की लंबाई है। कदम तीन, ऊपर से पहले सवा तीन इंच जो कमर की चौड़ाई का आधा है, फिर साढ़े छः इंच जो कमर की चौड़ाई है, नीचे की चौड़ाई तेरह इंच और फिर से कमर की चौड़ाई साढ़े छः इंच मार्क कीजिए। कदम चार, नीचे से मार्क करें तेरह इंच नीचे की चौड़ाई, साढ़े छः इंच कमर की चौड़ाई, फिर से तेरह इंच नीचे की चौड़ाई। कदम पाँच, स्कर्ट पैनल प्राप्त करने के लिए ऊपर और नीचे मार्क किए हुए बिंदुओं को जोड़िए। कदम छः, साड़ी पेटीकोट के छह पीस काटिए। कदम सात, झालर बनाने के लिए कपड़े की पट्टियाँ मार्क करके काटिए। कदम आठ, नाड़े के लिए 50 इंच लंबी और डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी मार्क करके काटिए। इसके साथ हम पाठ के अंत में आ चुके हैं।